नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 23 अक्टूबर 2023 के एडिटोरियल और करंट अफेयर्स एनालिसिस में आपका स्वागत है। महानवमी है दोस्तों, पूजा का आखिरी नवा दिन है। आप सबकी जिंदगी में ये त्योहार का दिन खुशियां लेके आए, आप सबके सपने पूरे हों, चाहे आप इस देश के किसी भी हिस्से में हो, देश के बाहर से देख रहे हैं, किसी भी धर्म के हो, भगवान करे आप सबके जो भी सपने हैं, जो भी इच्छाएं हैं वो पूरी हों। तो भाई तेईसवें अक्टूबर 2023 के एडिटोरियल और करंट अफेयर्स एनालिसिस में हम लोग यहाँ पे शुरुआत करते हैं। आज का ये टॉपिक काफी होलिस्टिक रहने वाला है, क्योंकि एडिटोरियल के भी चार आर्टिकल्स हैं और 9 से 10 इंपॉर्टेंट न्यूज तो आज करंट अफेयर्स में है, तो काफी होलिस्टिक होगा ये पर्टिकुलर एनालिसिस, थोड़ा लंबा भी यहाँ पे हो सकता है। इस पर्टिकुलर एनालिसिस की पीडीएफ ऑलरेडी Telegram ग्रुप में अपलोड हो चुकी है, तो Telegram में Harshit Dwivedi Education या Harshit Dwivedi वीडियो सर्च मारिए, साठ हजार के सब्सक्राइबर्स वाला Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। कुछ एक दो फर्जी भी खुले हुए हैं, उनको ज्वाइन मत करिए, उसमें उल्टे सीधे प्रमोशन होते रहते हैं और उन चैनल्स को मैं रिपोर्ट भी कर चुका हूं Telegram को, बट पता नहीं Telegram एक्शन क्यों नहीं ले रहा। उसके साथ साथ दोस्तों मेंटरशिप कोर्स पे हिस्टोरिक डिस्काउंट्स एक्टिव हैं। इस समय पे दो कूपन कोड्स एक्टिव हैं। इसमें अगर आप लास्ट 15 वाला कूपन कोड इस्तेमाल करते हैं तो हिस्टोरिक डिस्काउंट मिलेंगे। अब तक इतने डिस्काउंट कभी एक्टिव नहीं हुई और आज रात तक ही ये डिस्काउंट कूपन अवेलेबल है, इसके बाद ये डिसेबल्ड हो जाएगा। तो आप चाहें तो इसको अवेल कर सकते हैं और हिस्टोरिक डिस्काउंट्स पे सबसे कम प्राइस पे इस पर्टिकुलर कोर्स को अवेल कर सकते हैं। चलिए एडिटोरियल एनालिसिस को शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहला topic, ISRO has started a crucial phase of its human space flight mission. अब मैं बता दूं दोस्तों, ये जो आपका गगनयान मिशन में जो टेस्टिंग हुई है ना टीवी डी वन की, ये टीवी डी वन को लेके आज के करंट अफेयर्स में भी एक आर्टिकल है। तो बेसिकली ये एडिटोरियल वाला आर्टिकल और करंट अफेयर्स वाला आर्टिकल हम साथ में डिस्कस करेंगे। अब सबसे पहले मैं इस करंट अफेयर्स वाले आर्टिकल के ऊपर आपको लेके चलता हूं, क्योंकि इसमें कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दे रखे हैं और उसके साथ साथ मैं ये जो आपका आर्टिकल है एडिटोरियल वाला ये भी आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। तो ये वो करंट अफेयर्स वाला आर्टिकल है। बेसिकली ये जो गगनयान का टेस्ट मिशन गया है ना आपका टीवी डी वन, जिसको आप टेस्ट व्हीकल अबॉर्ट मिशन बोलते हो, ऐसा नहीं है कि इसरो ने इसको अभी तुरंत प्लान किया है। इससे पहले इसके दो इंपॉर्टेंट प्रीकर्सर्स रहे हैं जिनको आप यहां पे फोर रनर्स बोल रहे हो। तो सैटरडे को एक टेस्ट कंडक्ट किया गया, ठीक है ना भाई, एक अनमैन्ड क्रू मॉड्यूल, मतलब एक ऐसा मॉड्यूल जिसके अंदर पहले मतलब बाद में एस्ट्रोनॉट्स बैठ के स्पेस में जाएंगे। अब ये मैं आपको बता दूं कि ये जो टेस्ट मॉड्यूल था ये प्रेशराइज नहीं था। देखिए, जब भी किसी पर्टिकुलर मॉड्यूल के अंदर आप ह्यूमन बींग्स को बैठाओगे तो उसके अंदर आपको एक optimum amount of pressure maintain करना पड़ेगा ताकि वो ह्यूमंस उसके अंदर सर्वाइव कर सकें। लेकिन ये जो टेस्ट मॉड्यूल था ये प्रेशराइज्ड नहीं था, ये बात मैं आपको बता देता हूं। तो इस टीवी डी वन मॉड्यूल में एक स्मॉल रॉकेट के ऊपर इस टीवी डी वन मॉड्यूल को बनाया गया, उसमें क्रू एस्केप सिस्टम भी लगाया गया और इसको यहां पे लॉन्च कर दिया गया।
ठीक है भाई, गगनयान मिशन के अंदर ओवरऑल आगे आने वाले समय में 2040 तक जो प्रधानमंत्री मोदी जी का प्लान है कि भाई इंडियन एस्ट्रोनॉट्स को हम स्पेस में भेज देंगे, उसके लिए एक इंपॉर्टेंट प्रीकर्सर था। 8:45 एएम पे इसका, वैसे तो देखिए 8 एएम पे इसको उड़ना था, पहले बैड वेदर था तो 8:45 टाइम फिक्स किया गया। 8:45 एएम पे लॉन्च से 5 सेकंड पहले इसमें ग्लिच आता है, तो जो ऑटोमेटिक लॉन्च सीक्वेंस है वो लिफ्ट ऑफ को हॉल्ट कर देता है। तो शुरू में तो लगता है कि हो सकता है ये हॉल्ट लंबा टिक जाए, लंबे समय तक पोस्टपोन हो जाए, लेकिन बाद में एनोमली को आइडेंटिफाई कर लिया जाता है और बहुत बहुत फास्ट तरीके से इसको करेक्ट कर दिया जाता है, गैसेस को यहाँ पे रिफिल किया जाता है और लॉन्च को फिर से सुबह 10 बजे यानी कि 1 घंटा 15 मिनट बाद शेड्यूल किया जाता है। तो टीवी डी वन मिशन यहाँ पे सक्सेसफुल हुआ है। आप देख सकते हो कि TV D one mission 17 kilometre की ऊंचाई पे जाके जब वापस आके बे ऑफ बंगाल में गिरा तो इसको इंडियन नेवी ने वापस बे ऑफ बंगाल से रिक्यूपरेट कर लिया, मतलब ओवरऑल एक्सट्रैक्ट कर लिया। तो ये जो ओवरऑल टीवी डी वन मिशन है, इस टीवी डी वन मिशन से पहले दो इंपॉर्टेंट फ्रंट रनर्स रहे हैं। एक है भाई इसरो का space capsule recovery experiment S R E one. इसमें क्या था कि एक ऑर्बिटिंग सैटेलाइट एस आर ई को भेजा गया था अर्थ से ऊपर 22 जनवरी 2007 को पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल पे, और इसको ऑर्बिट में प्लेस किया गया था 10 जनवरी को। फिर कुछ मैन्यूवर करवाए गए और इस शटल का शेप्ड एस आर ई को वापस अर्थ पे लाया गया from an altitude of 635 kilometres, और ये सिक्स श्रीहरिकोटा से 140 किलोमीटर दूर जाके गिरा। कोस्ट गार्ड ने इसको यहाँ पे रिकवर कर लिया। तो बेसिकली पहली बार एक ऑर्बिटिंग सैटेलाइट को यहाँ पे रिकवर किया था इसरो ने। ये बात कब की है? 2007 की बात है। उस समय पे जो डिसेंट मैनूवर्स किए गए थे उसमें सोफिस्टिकेटेड ब्रेकिंग सिस्टम्स को टेस्ट किया गया, डिसेलेरेशन टेक्नोलॉजीज को टेस्ट किया गया, डिप्लॉयमेंट ऑफ पैराशूट्स को टेस्ट किया गया। तो S R E one mission ने शोकेस किया एटमॉस्फेरिक री एंट्री की टेक्नोलॉजी को इसरो यहाँ पे मास्टर कर चुका है। ठीक है भाई, तो ये चीज है। तो एक चीज तो ये हो गई। तो basically S R E one definitely एक सक्सेस था इंडिया के लिए। तो S R E one India का पहला स्टेप था towards sending Indian astronauts to space and bringing them back safely. तो ये जो टीवी डी वन है ये पहला स्टेप नहीं है, पहला स्टेप 2007 में था एस आर ई वन के through, space capsule recovery experiment जो कि इसरो ने किया था। उसके बाद एक और ओवरऑल इंपॉर्टेंट टेस्ट हुआ था जो सेकंड फोर रनर था, वो हुआ 18 दिसंबर 2014 को, जब लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री के थ्रू 3.75 टन का crew module sub orbital altitude 126 kilometre पे भेजा गया। तो मतलब लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री के थ्रू 126 किलोमीटर की ऊंचाई पर 3.75 टन का अनमैन्ड क्रू मॉड्यूल भेजा गया। अब आप समझिए दोस्तों, जो पहले ओवरऑल एसआरई भेजा गया था, एसआरई का वजन 555 किलो था और 2014 में जो ओवरऑल आपका एलवीएम थ्री पे भेजा गया उसका वजन 3.75 टन था और ये जो टीवी डी वन गया है इसका वजन ऑलमोस्ट 4 टन है, 4000 किलो है।
तो बेसिकली 18 दिसंबर 2014 को 126 किलोमीटर की ऊंचाई पे ये जो 3.75 टन का अनमैन्ड क्रू मॉड्यूल भेजा गया था ना, ये भी ओवरऑल अर्थ के एटमॉस्फेयर में वापस आया। पहले पैराशूट्स डिप्लॉय हुए, ठीक है ना, फिर ये जाके बे ऑफ बंगाल में गिरा पोर्ट ब्लेयर से 700 किलोमीटर दूर। इस टेस्ट को बोला गया crew module atmospheric re entry experiment care. तो अपने नोट्स में इस बात को इनकॉर्पोरेट कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं, ये आपके नोट्स में आना चाहिए। जो टीवी डी वन की टेस्टिंग हुई है ना यहाँ पे, ये इंडियन एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस में भेजने का पहला स्टेप नहीं है, इससे पहले दो स्टेप्स ऑलरेडी लिए जा चुके हैं, एस आर ई वन 2007 में और ये जो केयर एक्सपेरिमेंट हुआ था एल वी एम थ्री से 18 दिसंबर 2014 को। इनका वजन क्या था, ये कितनी ऊंचाई तक गए, ये सारे फैक्टर्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। अगर इन इंफॉर्मेशन को आप सब्जेक्टिव एग्जाम्स में लिखते हो या फिर किसी इंटरव्यू के क्वेश्चन आंसरिंग में बोलते हो तो definitely it will be helpful, it will give a boost to your credentials. हालांकि मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि इंटरव्यू में भाई स्पेस वाले टॉपिक पे मत जाना, क्योंकि स्पेस वाला टॉपिक बहुत ज्यादा डायनेमिक है। अनटिल अनलेस आपने एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग ना कर रखी हो या फिर स्पेस में इतनी थीसिस ना कर रखी हो कि बहुत डिटेल्ड जानकारी हो आपको, तब तक इंटरव्यू में स्पेस वाले टॉपिक में मत जाइएगा, बहुत उल्टे सीधे काउंटर क्वेश्चंस आ सकते हैं। लेकिन हाँ, डेफिनेटली सब्जेक्टिव इंफॉर्मेशन तो मैं तो ये इंफॉर्मेशन आप लिख ही सकते हो। इस टीवी डी वन की खास बात यह है दोस्तों कि इस पे stand alone liquid booster rocket का इस्तेमाल किया गया। पहली बार इंडियन सॉइल पे क्रू एस्केप सिस्टम ने यहाँ पे इफेक्टिवली काम किया और बे ऑफ बंगाल पे अपने आप को ऑटोमेटिकली स्टेशन करके गिरा है कौन, ये क्रू मॉड्यूल। फिर आ जाते हैं ओवरऑल यहाँ पे किसके ऊपर, अपने एडिटोरियल के ऊपर। तो एडिटोरियल में यही बताया गया कि भैया 21 अक्टूबर को सुबह 10 बजे ये इसरो का गगनयान का टीवी डी वन उड़ा। तो पहले तो ओवरऑल रॉकेट इस क्रू मॉड्यूल को और क्रू एस्केप सिस्टम को 12 किलोमीटर की ऊंचाई पर लेके गया। फिर 12 किलोमीटर की ऊंचाई पर रॉकेट अलग हो गया, क्रू एस्केप सिस्टम और क्रू मॉड्यूल और 17 किलोमीटर की ऊंचाई तक गए। फिर यहां पे इनको इसरो के कमांड सेट, मतलब सेंटर से कमांड दी जाती है कि भैया अब आप क्रू को मतलब वापस ले आओ। तो बेसिकली यहां पे उन कंडीशंस को मिमिक किया जा रहा था कि रॉकेट लॉन्च के बाद अगर कुछ फेल्योर आ जाता है सिस्टम्स में तो कैसे हमारे एस्ट्रोनॉट्स को हम एक्सट्रैक्ट करेंगे, उनकी जान को यहाँ पे बचाएंगे। तो बेसिकली ओवरऑल यहाँ पे क्रू मॉड्यूल एक्टिव होता है और वो पैराशूट्स के थ्रू डिप्लॉय करके बे ऑफ बंगाल में जाके गिरता है। पहले यहाँ पे ड्रोग पैराशूट्स का इस्तेमाल किया गया, फिर मेन पैराशूट्स का इस्तेमाल किया गया। श्रीहरिकोटा से थोड़ी ही दूर बे ऑफ बंगाल में क्रू मॉड्यूल जाके गिरता है और इंडियन नेवी इसको यहाँ पे निकाल लेती है। जो क्रू एस्केप सिस्टम है थोड़ा और दूर जाके गिरता है। तो बेसिकली ये फ्लाइट इस बात को टेस्ट कर रही थी कि कल की डेट में रॉकेट में अगर कोई माल फंक्शन आ जाता है तो हम अपने क्रू को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे। इसरो के चेयरमैन एस सोमनाथ साहब का बोलना है कि ऐसे और भी बहुत से टेस्ट इसरो ने आगे आने वाले समय में शेड्यूल करके रखे गए हैं। पैराशूट्स को भी टीवी डी वन के लिए यहाँ पे बार-बार टेस्ट किया जा रहा है। पैराशूट्स की बहुत इंटेंस टेस्टिंग हो रही है।
समझ गए बात को? बाकी सारी बातें तो आपको बता दी कि पहले आठ एम पे लॉन्च था, फिर खराब वेदर के चलते आठ पैंतालीस पे लॉन्च होना था, फिर पांच सेकंड पहले टेक्निकल एनॉमली के चलते वो अबॉर्ट होता है, सब कुछ ठीक होने के बाद फिर दस बजे उसको लॉन्च किया जाता है। तो ये जो चेक्स एंड बैलेंसेस किए जा रहे हैं, इसमें भारत सरकार का और इसरो का अच्छा खासा पैसा भी खत्म हो रहा है। 2009 में इसके लिए 12,400 करोड़ रुपए एलोकेट किए गए, एस्टिमेट किए गए थे। यूनियन कैबिनेट ने दिसंबर 2018 में 9,023 करोड़ रुपए एलोकेट किए। कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के चलते ओवरऑल ये मिशन यहाँ पे डिले हो गया है। करंटली जो पहली क्रूड फ्लाइट होगी वो 2025 में होगी। प्रधानमंत्री मोदी जी का बोलना है कि हम अपने एस्ट्रोनॉट्स को 2040 तक मून की धरती पर भेजेंगे। तो मून की धरती पर भेजना बहुत हद तक नॉन निगोशिएबल हो रहा है। दुनिया भर की स्पेस एजेंसीज मून की धरती पर पहुंचने का प्लान कर रही हैं, तो इंडिया भी यहाँ पे कर रहा है। इंडिया ने 2040 की डेडलाइन रखी है। अब ये डेडलाइन बहुत ज़्यादा टाइट है, इंडिया को अपने स्पेस एक्सपेरिमेंट्स तेजी से करने होंगे, लेकिन चलिए कम से कम एम्बिशियस होने का प्लान तो हम रख ही सकते हैं। ठीक है, तो ये बातें यहाँ बताई जा रही हैं। यहाँ पे ओवरऑल ये आर्टिकल खत्म होता है। अब आगे आ जाते हैं। यहाँ पे लॉयर साहब हैं आपके, the court's no fundamental right to marry is wrong. अब मैं आपको बता दूं, आनंद ग्रोवर साहब हैं, सीनियर एडवोकेट हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में प्रैक्टिस कर रहे हैं। नाज फाउंडेशन का जो कोर्स केस था जिसमें ओवरऑल ये जो डी मतलब सेक्शन 377 इसको डीक्रिमिनलाइज किया गया था, नवतेज सॉरी नाज फाउंडेशन में नहीं, नवतेज जोहर में डीक्रिमिनलाइज किया गया था। तो नवतेज जोहर वाले केस में, नाज फाउंडेशन वाले केस में, इनफैक्ट नाज फाउंडेशन वाले केस में क्या हुआ था कि दिल्ली हाई कोर्ट ने सेक्शन 377 को रीड डाउन किया था। तो बेसिकली ये जो एलजीबीटी के राइट्स के लिए ओवरऑल लंबे समय से जो कोर्टों में केस लड़े जा रहे हैं उसमें आनंद ग्रोवर साहब एक्टिव रहे। फाइनली अभी रिसेंटली जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया एलजीबीटी में कि हाँ भाई राइट टू मैरी आपके पास नहीं है, पांच में से दो ने बोला कि हाँ राइट है, तीन ने बोला नहीं है। बेसिकली इसमें अगर आप देखो तो सुप्रियो चक्रवर्ती केस इसको बोला जा रहा है, और ये जो सुप्रियो चक्रवर्ती केस में सुप्रीम कोर्ट ने लॉजिक दिया है, इस लॉजिक को यहाँ पे गलत बोल रहे हैं आनंद ग्रोवर साहब। अब इसको समझने के लिए पहले आप टाइमलाइन को समझो। 2009 में दोस्तों दिल्ली हाई कोर्ट ने नाज फाउंडेशन केस में इंडियन पीनल कोड के सेक्शन 377 को स्ट्राइक डाउन कर दिया कि बोला भाई जो आप क्रिमिनलाइज कर रहे हो सेम सेक्स रिश्तों को, ये गलत है। लेकिन उस समय पे दिल्ली हाई कोर्ट के जजमेंट के अगेंस्ट अपील जाती है सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट ने 2013 में सुरेश कुमार कौशल केस में क्या बोला कि नहीं भाई आप डीक्रिमिनलाइज नहीं कर सकते, ओवरऑल सेम सेक्स रिश्ते सही नहीं है तो सेक्शन 377 सही है। तो 2013 में जो सुप्रीम कोर्ट का यहां पे डेसिवरमेंट था in the Suresh Kumar Kaushal case, वो काफी रिग्रेसिव था। लेकिन फाइनली सुप्रीम कोर्ट को बुद्धि आती है 2018 में नवतेज सिंह जोहर केस में ओवरऑल जो दिल्ली हाईकोर्ट ने नाज फाउंडेशन के केस में बोला था उसके साथ वाक्य रखा सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई ठीक है, सेक्शन 377 को डीक्रिमिनलाइज करना ठीक है।
अब देखिए section 377 of the Indian Penal Code ये एक ऐसा कानून था जिसको ब्रिटिशर्स ने बनाया था, जिसने नॉन हेटेरोसेक्सुअल कपल्स के बीच में जो सेक्स था इसको पनिशेबल रखा था 10 साल से। और एलजीबीटी कम्युनिटी के लोगों को इस पर्टिकुलर सेक्शन 377 के चलते बहुत सारा अत्याचार झेलना पड़ा है। Blackmail, torture, violence, harassment, gay men, अपना ओरिएंटेशन, अपना सेक्सुअल ओरिएंटेशन एक इंडिविजुअल बताता ही नहीं था इस डर के मारे कि उसके खिलाफ सोसाइटी में बैकलैश आ सकता है, ठीक है ना। कई बार लॉयर्स कलेक्टिव में जो क्लाइंट्स थे जो कि ओवरऑल गे हुआ करते थे, लेस्बियन हुआ करते थे, वो अपनी सेक्सुअल आइडेंटिटी के बारे में बताते ही नहीं थे। फाइनली उन्नीस में यहाँ पे कुछ लोगों ने डिसाइड किया कि सेक्शन 377 की कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को चैलेंज करेंगे 2001 में, लेकिन नाज फाउंडेशन केस और नवतेज जौहर केस में इनको फाइनली सक्सेस मिलती है। 377 को यहाँ पे डीक्रिमिनलाइज किया जाता है। इनफैक्ट नवतेज जौहर तो 2018 में आया है सुप्रीम कोर्ट का, उससे पहले ही नालसा ने, नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी ने यह बोला है कि भैया लोग, persons are entitled to identify their own gender, हर इंसान अपने जेंडर को आइडेंटिफाई कर सकता है। मतलब मान लीजिए एक इंडिविजुअल एज अ मेल पैदा हुआ है, बट उसको फीमेल एक मतलब उसको फीलिंग एक आप कह लो ट्रांसजेंडर वाली या फीमेल वाली आ रही है, तो वो अपने जेंडर को फीमेल मेंशन कर सकता है, अपने आप को ट्रांसजेंडर भी मेंशन कर सकता है। और इसको लीगली स्टैट्यूट में लिखा गया through the transgender persons protection of rights act के थ्रू, जिसको पार्लियामेंट ने पास किया, जिसमें ओवरऑल एक इंसान अपने जेंडर को बदल सकता है। ओवरऑल अलग अलग डाइवर्स एस्टेब्लिशमेंट में उसके खिलाफ किसी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन होगा नहीं। इनफैक्ट इसके लिए बहुत अच्छी अच्छी मूवीज भी दिखाई गई कि भाई आप जिस जेंडर के साथ अपने आप को आइडेंटिफाई करते हो उस जेंडर में अपने आप को कन्वर्ट भी कर सकते हो। जैसे कि एक अच्छी मूवी थी आयुष्मान खुराना की और वानी कपूर की। अब मैं मूवी का नाम बोल रहा हूँ, शायद शायद चंडीगढ़ करे आशिकी ऐसा कुछ मूवी का नाम था। तो उस पर्टिकुलर मूवी में दिखाया गया कि वानी कपूर पहले एक लड़का होती हैं, लेकिन बाद में चूंकि वो अपने आप को अंदर से एक लड़की की तरह आइडेंटिफाई करती हैं तो वो अपना सेक्सुअल चेंज ऑपरेशन करा लेती हैं। लेकिन उनके इस स्टेप को सोसाइटी नहीं मान रही होती, उनके फैमिली मेंबर्स एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं, उनका बॉयफ्रेंड एक्सेप्ट नहीं कर पाता है, लेकिन धीरे धीरे करके लोग एक्सेप्ट करते हैं। तो बेसिकली इस प्रकार की मूवीज सोसाइटी में अवेयरनेस फैलाती हैं इन सब चीजों के प्रति, ठीक है। और इनफैक्ट सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने अलग अलग डाइवर्स जजमेंट्स के थ्रू ये बताया है कि भाई ऑटोनॉमी, डिग्निटी, प्राइवेसी और right to choose their own partners, ये अधिकार है एक इंडिविजुअल का। नवतेज जौहर के बाद ये बात तो क्लियर हो गई थी कि सेम सेक्स रिलेशंस में आप इन्वॉल्व हो सकते हो, उसके लिए आपको क्रिमिनलाइज नहीं किया जाएगा, लेकिन शादी की भाई देखिए परमिशन नहीं देनी गई। तो नवतेज जौहर केस में डेफिनेटली दोस्तों आर्टिकल 377 को डीक्रिमिनलाइज जरूर कर दिया गया, बट आर्टिकल 377 को स्ट्राइक डाउन नहीं किया गया।
ठीक है ना, दोनों चीजों में फर्क है। आर्टिकल 377 को डीक्रिमिनलाइज कर दिया, मतलब कि अब पुलिस वाले ये बोल के कि तुम सेम सेक्स रिश्ते में इन्वॉल्व हो रहे हो, तुमको जेल में डालेंगे, 10 साल की तुमको सजा देंगे, कुछ नहीं बोल सकते। अगर कोई सेम सेक्स रिलेशंस में इन्वॉल्व है भी तो भाई कोई कुछ नहीं कर सकता, ये उनका पर्सनल राइट है, वो अपने पर्सनल स्पेस में, अपने घर में, अपने कमरे के अंदर कुछ भी कर सकते हैं, it is none of your business. But हाँ, शादी नहीं कर सकते, शादी करने का इसको अधिकार नहीं मिला। तो ऑथर मतलब जो आनंद ग्रोवर साहब हैं वो ये बोल रहे हैं कि भाई देखिए, तो बेसिकली ऑब्वियस सी बात है, अगर एक सेम सेक्स कपल रिश्ते में होगा तो अब ऑब्वियस सी बात है वो फिजिकल इंटीमेसी कर सकता है, वो अलाउड है। सेक्शन 377 यहाँ पे डिक्रिमिनलाइज हो चुका है। और यहाँ पे ओवरऑल ये जो पर्टिकुलर जजमेंट रिसेंटली आया है ना, जहाँ पे मैरिज की परमिशन नहीं दी है, बट बेसिकली इस जजमेंट में सुप्रियो चक्रवर्ती जजमेंट में फिजिकल इंटीमेसी एक particular same sex couple transgender couple में हो सकती है, इसमें भाई देख लीजिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये बहुत ऑब्वियस है दोस्तों कि दो इंसान इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि वो किसी भी जेंडर में हो, अगर उनके बीच में फिजिकल इंटीमेसी होगी तो हो सकता है उनका प्लान है कि वो लॉन्गर टर्म में एक दूसरे के साथ रहेंगे, बाद में वो इनहेरिटेंस वाला टॉपिक आ सकता है कि भाई प्रॉपर्टी किसके पास जाएगी, चिल्ड्रन के अडॉप्शन की बात आ सकती है, हॉस्पिटलाइजेशन जहाँ पे वो काम कर रहे होते हैं उनसे मैरिटल बेनिफिट लेना, तो ये सारी चीजें। तो बेसिकली सोसाइटी के नजर में अपने रिश्तों को सैंक्टिफाई करना, अपने रिश्तों को लीगल बनाना, ये बहुत ज्यादा जरूरी होता है। और उसका सबसे बड़ा प्रूफ होता है आपका मैरिज, और मैरिज की इनको यहाँ पे परमिशन नहीं दी जा रही है, तो उसके चलते मॉरली इलेजिटिमेट हो जाती है इनकी यहाँ पे रिलेशनशिप। तो सुप्रियो प्रियो चक्रवर्ती में right to recognition of marriage को यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के जजेस के द्वारा। ये बोला गया है कि लेजिस्लेचर इस चीज को, अब क्या है जो एलजीबीटी के बिहाफ पे पेटिशनर्स हैं सरकार के पास जा ही नहीं रहे, क्योंकि इनको पता है सरकार इनकी भाई सुनने वाली है नहीं। सरकार ज्यादातर देश के आप कह लो जो भी हाव भाव इनके हिसाब से चलेगी और वो थोड़ा कंजर्वेटिव है, तो बेसिकली केंद्र की सरकार पार्लियामेंट में कोई संशोधन लाके ओवरऑल सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज करें, ये होने वाला नहीं है। तो किसी एक जगह पे अगर इनकी बात सुनी जा सकती है तो वो कोर्ट है। फिर आनंद ग्रोवर साहब यहाँ पे कोट कर रहे हैं universal declaration of human rights को। इनका यह बोलना है कि सुप्रियो चक्रवर्ती में सुप्रीम कोर्ट ने जो डिसीजन दिया है वो overall universal declaration of human rights को वायलेट करता है और इंडिया इसका एक लीगल सिग्नेटरी है। अगर आप देखो तो as a signatory to UDHR India के अंदर पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर्स द्वारा जो लेजिस्लेशन है वो यूडीएचआर के प्रोविजंस के हिसाब से होना चाहिए। और आर्टिकल 16 ऑफ द यूडीएचआर 1948 क्या बोलता है? Man and women of full age without any limitation due to race, nationality और religion have the right to marry and found a family. अब यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है, सेक्स नहीं लिखा हुआ है, ठीक है ना, तो सीधे सीधे तो इसमें सेम सेक्स मैरिज को रिकॉग्निशन नहीं मिल रहा यूडीएचआर 1948 में, बट डेफिनेटली ओवरऑल एक दूसरे के साथ रहना फंडामेंटल राइट का एक हिस्सा हो सकता है। तो यूडीएचआर के आप कह लो आर्टिकल 16 में आप डेफिनेटली राइट टू मैरिज को एक फंडामेंटल ह्यूमन राइट की तरह जस्टिफाई करने की कोशिश जरूर कर सकते हो।
ठीक है, अगर आप बात करो आर्टिकल 21 की, तो आर्टिकल 21 के अंदर overall right to education, food, environment, इस प्रकार की चीजों को इंक्लूड किया गया। तो मैरिज को भाई क्यों नहीं इंक्लूड कर रही यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट? तो सुप्रीम कोर्ट ने पहले बहुत सी बार यूडीएचआर के प्रोविजंस को इस्तेमाल करके अपने जजमेंट्स को जस्टिफाई किया है, लेकिन राइट टू मैरिज को यहाँ पे यूडीएचआर ने नहीं आने दिया। इनफैक्ट अगर आप देखो तो आर्टिकल 5 ऑफ द यूडीएचआर को इस्तेमाल किया था प्रेम शंकर शुक्ला केस में सुप्रीम कोर्ट में, जहाँ पे ओवरऑल सुप्रीम कोर्ट ने हैंडकफिंग और कंसीक्वेंशियल टॉर्चर से रिलेटेड कुछ आप कह लो अपने प्रोविजंस के ऊपर टिप्पणी की थी। तो बेसिकली वहाँ पे जो कोर प्रिंसिपल था आर्टिकल 5 ऑफ द यूडीएचआर, जो कि ये बोलता था कि हाँ भाई डिग्निटी का कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है, तो अगर डिग्निटी का कंसेप्ट हैंडकफिंग के केस में इंपॉर्टेंट है, आप कह लो कस्टोडियल टॉर्चर के केस में इंपॉर्टेंट है, तो राइट टू मैरी भी तो सोसाइटी में डिग्निटी से रहने से रिलेट करता है, तो उसको आप फिर आर्टिकल 5 ऑफ द यूडीएचआर में इन्फरेंस करके राइट टू मैरिज क्यों नहीं दे रहे हो लोगों को? तो इस प्रकार से यूडीएचआर के प्रिंसिपल्स को कोट करके सुप्रियो चक्रवर्ती केस के फाइनल सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को आप कह लो रिफ्यूट करने की कोशिश कर रहे हैं आनंद ग्रोवर साहब। ठीक है, और सुप्रियो चक्रवर्ती केस में वैसे भी सुप्रीम कोर्ट ने डॉक्ट्रिन ऑफ इंटीमेट एसोसिएशन को तो वैसे भी अप्रूवल दे दिया है। तो अगर आप डॉक्ट्रिन ऑफ इंटीमेट एसोसिएशन जो कि कहीं ना कहीं यूनाइटेड स्टेट्स में इवॉल्व हुआ है उसको इंडिया में अप्लाई कर रहे हो, तो राइट टू मैरिज को भी यहाँ पे अप्लाई करो। आपने इंटीमेसी और फिजिकल रिलेशनशिप को अप्लाई कर दिया, उसमें कोई दूसरा इंटरफेयर नहीं कर सकता, कोई पुलिस उसको क्रिमिनलाइज नहीं कर सकती। लेकिन जब बात आई कि उस फिजिकल इंटीमेसी को ये कपल अपनी स्वेच्छा से लॉन्ग टर्म रिश्ते में कन्वर्ट करने की कोशिश करें, तो उसमें आप परमिशन नहीं दे रहे हो। समझ गए बात को? तो ये सब चीजें ओवरऑल यहाँ पे बताई जा रही है नालसा के प्रोविजंस के हिसाब से, यूडीएचआर के प्रोविजंस के हिसाब से, आपने खुद के पुराने जजमेंट्स जिसमें आर्टिकल्स ऑफ यूडीएचआर को कोट किया है सुप्रीम कोर्ट ने, उनके हिसाब से एक एक्सपेंसिव इंटरप्रिटेशन के अंदर राइट टू मैरी भी सुप्रीम कोर्ट को देना चाहिए। और ये कह रहे हैं कि लगातार सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन डाल डाल के इस चीज की कोशिश करते रहेंगे। ठीक है, अगला, restoring the ecological health of the Himalayas. भाई एनवायरमेंटल डिवास्टेशन हुआ Himachal, Himalayan states of Himachal Pradesh, Uttarakhand, Sikkim में। और अब यहाँ पे फिर से बात हुई carrying capacity of the regions के बारे में। सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली एक पिटीशन फाइल हुई थी, उसके रिस्पॉन्स में बोला, और पिटीशन फाइल की गई थी retired Indian police service officer के द्वारा। तो बेसिकली यहाँ पे ओवरऑल यूनियन गवर्नमेंट से बोला है सुप्रीम कोर्ट ने कि भाई carrying capacity of the Indian Himalayan region के ऊपर आपका क्या कहना है, इसके ऊपर क्या कोई वे फॉरवर्ड है आपकी? ओवरऑल इंडियन हिमालयन रीजन में जो भी डेवलपमेंट हो रहा है, जो भी टाउन्स और सिटीज बन रही हैं, क्या वो सस्टेनेबल तरीके से हो रहा है? क्या कैरिंग कैपेसिटी के कंसेप्ट पे ध्यान दिया जा रहा है? यूनियन गवर्नमेंट ने जब अपना एफिडेविट फाइल किया और यूनियन गवर्नमेंट के बिहाफ में मिनिस्टर ऑफ एनवायरनमेंट ने फाइल किया, तो इनका यह बोलना है कि जो डायरेक्टर हैं GB Pant National Institute of Himalayan Environment के, ये लीड करेंगे कैरिंग कैपेसिटी की स्टडी को, और ये कैरिंग कैपेसिटी की स्टडी तेरह हिमालयन स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी में कंडक्ट की जाएगी। इस पर्टिकुलर सपोर्ट एफिडेविट में, मतलब इस एफिडेविट के through ministry of environment supreme court को बता रही है कि हिमालयन रीजन में कैरिंग कैपेसिटी को स्टडी करने के लिए जो टीम लीड होंगे वो जीबी पंत आप कह लो इंस्टीट्यूट के हेड होंगे। उसके साथ साथ ओवरऑल टेक्निकल सपोर्ट ग्रुप होगा, नॉमिनीज होंगे National Institute of Disaster Management Bhopal के, National Institute of Hydrology Roorkee के, Indian Institute of Remote Sensing Dehradun के, National Environmental Engineering Research Institute Nagpur के, Wadia Institute of Himalayan Geology Dehradun के, Indian Council of Forestry Research and Education Dehradun के, Wild Life Institute of India Dehradun, School for Planning and Architecture, इन सब के यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे इस कमेटी के अंदर। ठीक है, ये एफिडेविट यहाँ पे सजेस्ट करता है कि जो रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के, सर्वे ऑफ इंडिया के, जो मेंबर सेक्रेटरीज होंगे सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के और सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड के, वो भी यहाँ पे इसके मेंबर्स बनेंगे। तो बेसिकली यहाँ पे सरकार रिक्वेस्ट कर रही है कोर्ट को कि भाई ये जो हिमालय, अच्छा क्या है, ये ओवरऑल कैरिंग कैपेसिटी के ऊपर केंद्र की सरकार अपनी कमेटी बना के काम कर रही है। केंद्र की सरकार ऑलरेडी अलग-अलग राज्य की सरकारों को भी बोल चुकी है कि आप अपने अपने यहाँ पे कमेटी बनाइए, उस कमेटी को हेड करेंगे आपके चीफ सेक्रेटरी और वो chief secretary overall carrying capacity को स्टडी करेंगे, उस राज्य की इकोलॉजिकल कैपेसिटी को स्टडी करेंगे और उसकी रिपोर्ट केंद्र की सरकार को भेजेंगे और अपनी तरफ से अमेंडमेंट सजेस्ट करेंगे। तो केंद्र की सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को यह भी बोला है कि भाई जितने भी हिमालयन स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज हैं इनको भी आप डायरेक्शन दीजिए कि एक ये कमेटी बनाए जिसको चीफ सेक्रेटरी लीड करे और ये भी अपने हिसाब से carrying capacity of the region को स्टडी करें। अब होता क्या है carrying capacity of a region? देखिए, Carrying capacity of the region basically वो मैक्सिमम आबादी है जिसको उस पर्टिकुलर इकोसिस्टम के अंदर सस्टेनेबली आप कह लो एकोमोडेट किया जा सकता है। तो एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक टाइम पीरियड में मैक्सिमम कितने लोग वहाँ पे रह सकते हैं उस पर्टिकुलर एनवायरनमेंट और इकोलॉजी को तबाह किए बिना, इसको आप बोलते हो carrying capacity of the region. और इसके लिए अंडरस्टैंड और मैनेज करना जरूरी है balance between human activities and prevention and preservation of natural ecosystem. तो अगर आप देखो तो केंद्र की सरकार ऑलरेडी इसके लिए बहुत सारे इनिशिएटिव्स चला चुकी है। इंडियन हिमालयन रीजन में बहुत से इनिशिएटिव्स चल रहे हैं, जैसे कि National Mission for Sustaining the Himalayan Ecosystem 2010, the Indian Himalayas Climate Adaptation Programme, Secure Himalaya Project. Recent guidelines यहाँ पे कैरिंग कैपेसिटी के ऊपर लेके आई गई है इंडियन हिमालयन रीजन में, जो 30 जनवरी 2020 को सर्कुलेट किया गया है। एक रिमाइंडर भी दिया गया था मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट और फॉरेस्ट के द्वारा 19 मई 2023 को, जिसमें सारे स्टेट से बोला गया कि भाई कैरिंग कैपेसिटी से रिलेटेड तुमने स्टडी की कि नहीं की। हालाँकि केंद्र की सरकार के भी कुछ ऐसे इनिशिएटिव्स हैं जैसे चार धाम प्रोजेक्ट, जिसको लेके बोला जा रहा है कि भाई ये कैरिंग कैपेसिटी और ओवरऑल इंडियन हिमालयन रीजन की लॉन्ग टर्म इकोलॉजी और सस्टेनेबिलिटी को डिवास्टेट कर रहे हैं, डिस्ट्रॉय कर रहे हैं।
तो ये सब बातें यहाँ पे बोली गई हैं। तो बेसिकली ऑथर ये भी बोल रहा है कि ओवरऑल ग्रुप्स बनाए जाते हैं, कमिटीज बनाई जाती हैं, उनके बहुत सारे रिकमेंडेशंस यहाँ पे आते हैं, जैसे कि GB Pant National Institute of Himalayan Environment यहाँ पे बहुत सारी स्टडी कंडक्ट कर रही है, टेक्निकल ग्रुप्स बना रही है। लेकिन जब भी इन स्टडी के रिजल्ट आते हैं तो रिजल्ट्स प्रॉपर होते नहीं है, क्योंकि ओवरऑल जब राज्य की सरकारों से आपने बोला कि कमेटी बना के स्टडी करो, तो यही राज्य की सरकारें इन इलाकों में डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट चला रही हैं और इन्हीं राज्यों से आप बोल रहे हो कि कमेटी बना के स्टडी करो, तो वो कमेटी कितने ऑनेस्ट तरीके से बनाई जाएगी, वो कितने जेन्युइन यहाँ पे सजेशंस देगी, इस बात के ऊपर ही सबसे पहले डाउट किया जाएगा। तो बेसिकली जो यहाँ पे हिमालय को डिस्ट्रॉय कर रहा है वही उसको बचाने की कमेटी बना रहा है, रिकमेंडेशन दे रहा, तो वो प्रॉपर नहीं है। उसके बाद जो छोटे मोटे रिकमेंडेशन आते हैं उनको प्रॉपर तरीके से यहाँ पे इंप्लीमेंट नहीं किया जाता है। जरूरी ये कि वाइडर और लॉन्ग टर्म प्लान बनाया जाए overall sustainable capacity of the whole state को ठीक करने के लिए। स्टेट वाइज बनना चाहिए, सारी biological species, food habitat, water, ecology, agriculture सब पे यहाँ पे ध्यान देने की जरूरत है। जितने भी टाउन्स और विलेजेस हैं इंडियन हिमालयन रीजन में, वहां पे सिटीजन रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए। ग्राउंड लेवल पे जो पंचायत समितिज और म्यूनिसिपैलिटीज काम कर रही हैं वो पॉपुलेशन के साथ इंगेज करें, पॉपुलेशन के व्यू पॉइंट्स को जानने की कोशिश करें, उन व्यू पॉइंट्स को ओवरऑल लोकल लेवल पे सरकारी और सरकार के रिप्रेजेंटेटिव्स को बताया जाए। ये रिप्रेजेंटेटिव्स इन सारे पॉइंट्स को आप कह लो केंद्र की सरकार तक पहुंचाएं, राज्य की सरकार तक पहुंचाएं, और ऊपर से जब प्लान्स बने तब इंडियन हिमालयन रीजन के नीचे टाउन्स और सिटीज और विलेजेस में रहने वाले लोगों के क्या व्यू पॉइंट्स है इनको कंसीडर किया जाए। लेकिन ये सब एक्चुअली में होता नहीं है, बड़ी बड़ी कमेटियां बना दी जाती हैं, वो कमेटियां लंबे समय तक काम करती रहती हैं और ओवरऑल फाइनली उनके you know आपके रिकमेंडेड एक्शंस पे कुछ भी एक्शन होता नहीं है। फिर अगला आर्टिकल है massive intelligence failure in Israel. भाई हमास ने जो जो Hamas Gaza based Palestinian terrorist organisation है, इसने गाजा पट्टी से निकल के अपने जो भी ड्रोन आप कह लो हथियार थे और जो भी इन्होंने ग्लाइडर से जो लैंडिंग की इसराइल की धरती पर और जो तबाही मचाई, इस तबाही को कभी भी जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। ये जो क्रॉस बॉर्डर इनकर्जन हुआ ना हमास की तरफ से, हाईटेक फेंस को क्रॉस करके साउदर्न इसराइल में, और फिर रॉकेट फायर हुए और आप कह लो dinghies, bulldozers, motorcycles, paragliders, drone, explosive, इन सबका इस्तेमाल हुआ। सिविलियन सेटलमेंट्स को टारगेट किया गया, मिलिट्री इंटेलिजेंस हब को टारगेट किया गया इसराइल के अंदर। डेफिनेटली इसराइल यहाँ पे इनेबल था, वो प्रॉपर तरीके से उन साइंस को डिटेक्ट ही नहीं कर पाया जिसके बेसिस पे इस प्रकार का अटैक प्लान हो सकता है। जिस प्रकार से 9/11 में यूएस का इंटेलिजेंस फेलियर हुआ था, 26/11 में इंडिया में इंटेलिजेंस फेलियर हुआ था, वहीं 7 अक्टूबर 2023 में इसराइल में इंटेलिजेंस फेलियर हुआ है। अब सबसे खास बात दोस्तों ये है कि इंटेलिजेंस एजेंसी में मोसाद को बड़ी एजेंसी बोला जाता है, बट मोसाद के स्पाइस हमास मिलिटेंट ग्रुप में नहीं है। ये बात तो बिल्कुल क्लियर है, काफी मुश्किल है। इसराइल के पास फॉर्मिडेबल एरे है इलेक्ट्रॉनिक सेंसर्स का और सर्वेलेंस सिस्टम का बॉर्डर पे, बट कहीं ना कहीं इसने काम नहीं किया। High order of communication security को यहां पे हमास ने एक्सरसाइज किया। हमास ने किसी भी प्रकार के कम्युनिकेशन नेटवर्क को, फोन वगैरह को, रेडियो ट्रांसमिशन को इस्तेमाल ही नहीं किया, क्योंकि वो कहीं ना कहीं ओवरऑल यहां पे डेसिफर हो सकता है, कॉम्प्रोमाइज हो सकता है।
हमास यहाँ पे सक्सीड हो गया इसराइल को इस बात में भरोसा दिलाने में कि हाँ भाई नॉर्मेलसी चल रही है, बट एक्चुअली में नॉर्मेलसी थी नहीं। यहाँ पे एक बहुत तगड़ा अटैक हुआ। पचास साल पहले भी ओवरऑल योम किप्पुर वार 1973 में इसराइल के ऊपर इस प्रकार का अटैक हुआ था और उस समय पे इजिप्ट और सीरिया ने अटैक किया था। और उस समय पे जो मोसाद के चीफ थे जुई जामिर, उनके एजेंट्स इजिप्शियन लीडरशिप के अंदर थे और उन एजेंट्स ने जुई जामिर को बताया था कि भैया अटैक आ सकता है। और उस समय पे मोसाद के चीफ जुई जामिर ने प्राइम मिनिस्टर गोल्डा मीर को भी बताया, ठीक है ना भाई। लेकिन ओवरऑल कहीं ना कहीं उस समय पे भी उस अटैक को उस लेवल पे थ्वार्ट करना इसराइल के लिए मुश्किल था, क्योंकि सब छुट्टी वगैरह पे थे। बाद में ओवरऑल इसराइल जीत जरूर गया, बट नुकसान भी हुआ था इसराइल को उस वॉर में। इस बार गाजा पट्टी की तरफ से जो अटैक हुआ, यहाँ पे इसराइल के अंदर नॉर्मलसी कैसे आ गई? पहली बात तो दोस्तों ये है कि इसराइल कतर की तरफ से फाइनेंशियल एड हमास के पास गाजा पट्टी में आने देता है। डेली के बेसिस पे हजारों की तादाद में पैलेस्टीनियन रिफ्यूजीज इसराइल के अंदर आके काम करते हैं। तो कहीं ना कहीं गाजा के लोगों को इकोनॉमिक इंसेंटिव इसराइल की तरफ से मिल रहे थे। तो इसराइल के दिमाग में कंफर्मेशन बायस था कि चलो हमने हमास को थोड़े बहुत ये इंसेंटिव दे रखे हैं, तो इंसेंटिव्स को हमास मतलब कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, हमारे ऊपर अटैक नहीं करेगा। बट ऑब्वियस सी बात है, अटैक यहाँ पे हो जाता है। बेंजामिन नेतन्याहू की जो पॉलिसी है डिवाइड एंड कॉन्कर की, कि इस्लामिस्ट हमास फैक्शन को वो अलग तरीके से डील कर रहे हैं, पैलेस्टीनियन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो अल फतह पार्टी लीड कर रही है वेस्ट बैंक में, उसको वो अलग तरीके से लीड कर रहे हैं। अब हमास वाला जो ग्रुप है, इसको वैसे भी बेंजामिन नेतन्याहू राइट विंग जो पार्टीज है इसराइल में प्रॉपर तरीके से इनको रिप्रेजेंटेशन दिया नहीं जाता है, तो और हमास के साथ जो थोड़ा बहुत कैरेट वगैरह दे के ये इसराइल वाले सोच रहे थे कि हाँ भाई कोई अटैक नहीं होगा, वो अटैक यहाँ पे हो जाता है। ठीक है, एक वजह यह भी बताई जा रही है कि अरब स्टेट्स और इसराइल के बीच में जो रिलेशनशिप में जो थॉज आ रहे हैं, इसके जवाब में भी ओवरऑल हमास ने अटैक किया है। फिर रिसेंटली हमास और हजबुल्लाह के रिप्रेजेंटेटिव से बात हुई है कि ईरानियन ब्रिगेडर इस्माइल कानी इनसे मिला था। ये भी ओवरऑल एक इवेंट हो सकता है जिसमें इस प्रकार की एक्टिविटीज की प्लानिंग हो। यूएस मिलिट्री कैंपेन जब अफगानिस्तान में फेल हुआ, इसराइल का एक्सपीरियंस जो साउदर्न लेबनान में रहा है, इस्लामिक स्टेट के साथ जो कुछ भी हुआ है, उसके बाद हमास के अंदर इसराइल का इन्वॉल्वमेंट कितना सक्सेसफुल होगा लॉन्ग टर्म में, कितना नहीं होगा, इसराइल को निगोशिएशन और डायलॉग में और ग्राउंड इन्वेजन में कितना नहीं मिलेगा, कितना मिलेगा, ये आगे आने वाले समय में पता चलेगा। फोर्स का इस्तेमाल हमेशा से लॉन्ग टर्म में खतरनाक रहा है, यहाँ भी खतरनाक हो सकता है। लेट्स सी आगे क्या होता है। यूपीएससी 2024 का मेंटरशिप प्रोग्राम एक्टिव है दोस्तों, ये प्राइस आपको पे करने की जरूरत नहीं है, हिस्टोरिक डिस्काउंट्स चल रहे हैं। आप चाहो तो आज दिन के एंड तक इन पर्टिकुलर डिस्काउंट्स को अवेल कर सकते हैं। काफी कुछ आपको ओवरऑल इस मेंटरशिप कोर्स में मिल जाएगा। जिस प्रकार से एक वीडियो मिलती है आपको यहाँ पे इस पर्टिकुलर डेली एडिटोरियल में फ्री ऑफ कॉस्ट चैनल पे हजारों की तादाद में वीडियोस अपलोड होंगी इस मेंटरशिप कोर्स के अंदर, तो आप चाहें तो इस मेंटरशिप कोर्स को ज्वाइन करके बहुत ही ऑर्गेनाइज तरीके से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। चलिए करंट अफेयर्स पे आ जाते हैं दोस्तों। इस पर्टिकुलर मेंटरशिप कोर्स पे आप जा सकते हैं W W W dot Harshit Dwivedi dot com पे। आप लॉगिन करिए अपने फोन नंबर से और वहां पे स्टोर सेक्शन में जाके आप इस मेंटरशिप कोर्स को खरीद सकते हैं। Harshit Dwivedi education app Android platform और आईओएस दोनों पे अवेलेबल है। वहां पे भी इस पर्टिकुलर ऐप को डाउनलोड करके स्टोर सेक्शन में जाके आप इस पर्टिकुलर कोर्स को खरीद सकते हो। फिर अगला, Israel pounds Gaza as a humanitarian crisis unfolds in hospitals. क्या है भाई यहाँ पे देखिए, एक सत्रह ट्रक का एड कन्वॉय गाजा से इजिप्ट के अंदर घुसता है। Israeli war planes Palestinian enclave Gaza पट्टी के अंदर तबाही मचा रहे हैं। भाई कल की डेट में तो निकल के आ रहा है कि ब्लडीएस्ट नाइट थी, 80 से ज्यादा लोग, 400 से ज्यादा लोग मरे हैं इनफैक्ट, ऐसा बताया जा रहा है, आज सुबह की न्यूज में देखने को मिल रहा है। अब क्या है कि जब जो बाइडन आए इसराइल के अंदर, जो बाइडन ने बेंजामिन नेतन्याहू के ऊपर बहुत प्रेशर बढ़ाया, जो बाइडन फिर तेल अवीव से चले गए। शुरुआत में तो बेंजामिन नेतन्याहू ने केवल 20 ट्रक्स को अलाउ किया, उसमें सिर्फ फूड, मेडिसिन और पानी था। बाद में ऐसा सुनने में आया कि फ्यूल्स को भी अलाउ किया जा रहा है, और फ्यूल को अलाउ करना जरूरी है दोस्तों, क्योंकि कई बार क्या होता है कि जब बच्चों का जन्म होता है तो बच्चे इंक्यूबेटर पे होते हैं। जब बच्चे प्री मेच्योर तरीके से पैदा होते हैं तो उनको इंक्यूबेटर पे रखा जाता है ताकि वो सर्वाइव कर सकें। अब 120 न्यू बॉर्न बेबीज इंक्यूबेटर्स में है, हॉस्पिटल में इंक्यूबेटर्स को चलाने के लिए फ्यूल की जरूरत है और फ्यूल के ऊपर ब्लॉकेड लगा रखा है। इजरायली रिटेलिएटेड बॉम्बिंग कैंपेन में छियालीस सौ पैलेस्टीनियंस ऑलरेडी मर चुके हैं, ज्यादातर यहाँ पे सिविलियंस है। 1750 से ज्यादा बच्चे यहाँ पे इजरायली स्ट्राइक से मर चुके हैं, जो कि गाजा पट्टी में लॉन्च की गई है इजराइल के द्वारा। तो नो डाउट दोस्तों, हमास के मिलिटेंट्स ने यहाँ पे जो कुछ भी किया ओवरऑल इसराइल के साथ वो गलत था, बट इतने बड़े स्केल पे जो इन्वेजन यहाँ पे लॉन्च हुआ इसराइल का, इसमें भी बड़े तादाद में लोग मर रहे हैं। और देखिए इसमें कहीं ना कहीं हमास के मिलिटेंट्स की भी गलती। अब ये हमास के मिलिटेंट्स ओवरऑल इन सिविलियंस के पीछे छुप के बैठ गए। जो इजरायली रॉकेट्स गिर रहे हैं ना, हमास के सिविलियंस, हमास के मिलिटेंट्स तो इसके लिए तैयार थे, हमास के मिलिटेंट्स तो पता ही था कि जब वो अटैक कर देंगे तो पलट के इसराइल का अटैक आएगा, तो अपने आप को तो सेफ सिक्योर करके बैठे थे। बट सिविलियंस कहाँ अपने आप को सेफ सिक्योर करके बैठते हैं? सिविलियंस यहाँ पे बड़ी तादाद में मर रहे हैं। यूनाइटेड नेशंस का बोलना है कि प्रतिदिन 100 ट्रक्स पर डे चाहिए ताकि 24 लाख जो गाजा स्ट्रिप में रहने वाले लोग हैं उनको प्रॉपर सप्लाई दी जा सके। ओवरऑल इसराइल का बोलना है कि इतनी ज्यादा सप्लाईज दे दोगे तो कल की डेट में इनको सप्लाईज मिल जाएगी और लड़ेंगे इसराइल के खिलाफ, तो हम इनके ऊपर ब्लॉकेड लड़ा के इनसे लड़ेंगे। ऊपर से ईरान धीरे धीरे अपने स्टांस को और अग्रेसिव कर रहा है। ईरान के जो फॉरेन मिनिस्टर है हुसैन अमीर अब्दुल्लाहिन, इनका यह बोलना है कि अगर यूएस और इसराइल ने अपने इन एक्टिविटीज को बंद नहीं किया और गाजा में ये जो ह्यूमैनिटी और जेनोसाइड हो रहा है इसको नहीं बंद किया तो भाई ये रीजन आउट ऑफ कंट्रोल चला जाएगा, हम रिसेंटली यहाँ पे अटैक लॉन्च करेंगे। और अगर आप देखोगे तो यमन से रिसेंटली एक मिसाइल भी लॉन्च हुई थी जो कि रेड सी के ऊपर से ट्रेवल करती हुई मोस्ट प्रॉब्ली इसराइल की धरती पर ही गिरने जा रही थी, लेकिन बीच में रेड सी में जो यूएस नेवी का डिस्ट्रॉयर खड़ा था उसने उस पर्टिकुलर मिसाइल को न्यूट्रलाइज कर दिया। तो भाई हालात बहुत ज्यादा खराब है, कल की डेट में इस पर्टिकुलर रीजन में बहुत ज्यादा इंस्टेबिलिटी आ सकती है। इस एस्केलेशन को रोकना यहाँ पे बहुत ज्यादा जरूरी है। हम बस यही उम्मीद करते हैं कि ये एस्केलेशन यहाँ पे रुक जाए।
क्योंकि देखिए लड़ाई हो चुकी है, हजारों की तादाद में लोग मर चुके हैं। आपकी आइडियोलॉजी कुछ भी हो, आपके लिए वॉर मॉन्गरिंग करना हो सकता है आसान हो इंडिया के अंदर बैठे बैठे या पाकिस्तान के अंदर बैठे बैठे लोग बोलेंगे कि मार देंगे, मर जाएंगे, लेकिन जो वहां पे फंसा है उसकी जिंदगियों के बारे में समझना जरूरी है। ये बॉम्बिंग इसराइल की तरफ से भाई बंद होने चाहिए। डेली की बेसिस पे हजारों की तादाद में लोग मर रहे हैं, वो ठीक नहीं है। फिर आगे भाई, Canada actions are in violation of Vienna Convention says Jaishankar. भाई देखिए रिसेंटली ओवरऑल जब Indian Ministry of External Affairs ने कैनेडियन डिप्लोमेट से बोला 41 कैनेडियन डिप्लोमेट से तुम बाहर निकलो, तो बासठ की बजाय 41 निकल गए, तो 21 कैनेडियन डिप्लोमेट्स ही बचे हैं अब इंडिया के अंदर। तो मुंबई, चंडीगढ़ और बेंगलोर के अंदर जो कैनेडियन कंसुलेट्स इंडियंस को वीजा प्रोवाइड करते थे, अब वो वीजा सर्विसेज यहाँ पे बंद हो चुकी हैं। तो बेसिकली यूएस ने, यूके ने ये बोला कि अरे भाई ये जो एक्शंस है इंडिया के ये तो गड़बड़ हैं, आप तो वियना कन्वेंशन को वायलेट कर रहे हो। तो जयशंकर साहब ने बोला कि भाई हम वियना कन्वेंशन को वायलेट नहीं कर रहे हैं। ये सिचुएशन तब शुरू हुई जब इंडियन डिप्लोमेट जो कि कनाडा में पोस्टेड थे उनको ओपनली खालिस्तानी एलिमेंट से धमकी आने लगी और उस धमकी को रोकने के लिए कनाडा की सरकार कुछ कर भी नहीं रही थी। तो जब हमारे डिप्लोमेट सेफ नहीं है आपके देश के अंदर, तो आपके डिप्लोमेट्स हमारे यहां पे क्या कर रहे हैं? प्लस अगर हमारे डिप्लोमेट सेफ नहीं है और आपके ओटावा कैपिटल में हमारे कम डिप्लोमेट्स हैं, तो उतने ही कम डिप्लोमेट्स आपकी एम्बेसी में होने चाहिए न्यू दिल्ली में। इसीलिए ओवरऑल इस स्टाफ पैरिटी को लाने के लिए इंडिया ने 41 कैनेडियन डिप्लोमेट्स को हटा दिया। इंडिया ने यह भी बोला कि ये पैरिटी हम केवल जो कैपिटल में एम्बेसी थी वहां लाने की कोशिश कर रहे थे, मुंबई, चंडीगढ़ और बैंगलोर के कंसुलेट्स के अगेंस्ट तो हमने एक्शन भी नहीं लिया, ये एक्शन तो यूनिलैटरली ले लिया यहाँ पे कनाडा ने। तो बेसिकली कनाडा यहाँ पे वियना कन्वेंशन का वायलेशन कर रहा है, इंडिया वायलेशन नहीं कर रहा है। तो basically India overall Vienna Convention और डिप्लोमेटिक रिलेशंस में अपने आप को डिफेंड कर रहा है। और मेलन जोली मैकन, ये जो आपकी आ, ये फॉरेन मिनिस्टर हैं मेलेनी जोली कनाडा की, वो लगातार इंडिया के अगेंस्ट इल्जाम लगा रही है कि भाई इंडिया यहाँ पे गड़बड़ कर रहा है। जयशंकर साहब ने साफ साफ बोला कि भैया इंडियन डिप्लोमेट्स की सेफ्टी और सिक्योरिटी को आप इंश्योर नहीं कर पा रहे हो कनाडा के अंदर, आप तो सबसे फंडामेंटल एस्पेक्ट वियना कन्वेंशन का स्किप कर रहे हो, उसके बाद इल्जाम हम पे लगा रहे हो कि हम तुम्हारे डिप्लोमेट्स के अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं। फिर अगली न्यूज, एक दुखद न्यूज है दोस्तों, पहला अग्निवीर यहां पे ओवरऑल लाइन ऑफ ड्यूटी में यहां पे शहीद होता है, गवाते अक्षय लक्ष्मण। इन्होंने जान दे दी सियाचिन ग्लेशियर्स पे डिप्लॉय होके अपने देश के लिए। सियाचिन ग्लेशियर दुनिया का सबसे ऊंचा बैटलफील्ड है। तो he is the first Agniveer to be martyred in the line of duty. Agnipath scheme जब से आई है, रिक्रूटमेंट ऑफ सोल्जर्स इसके थ्रू हो रहा है, सारी रैंक्स चाहे फायर एंड फ्यूरी कॉप्स हो, वो बेसिकली सैल्यूट कर रही हैं अग्निवीर ऑपरेटर गवाटे अक्षय लक्ष्मण के आप कह लो बलिदान को।
हाइट्स ऑफ सियाचिन में इनको यहाँ पे वीर गति प्राप्त हुई है। अब बेसिकली यहाँ पे मुद्दा ये उठा कि ये देश की सेवा करते करते इस दुनिया को छोड़ के चले गए, तो इनके किथ और किन को क्या मिलेगा? तो ये बोला जा रहा है कि 48 लाख का नॉन कॉन्ट्रीब्यूटरी इंश्योरेंस मिलेगा, एक एक्स ग्राशिया पेमेंट मिलेगा 44 लाख का, 30% सैलरी मिलेगी जो कि अग्निवीर ने सेवा निधि स्कीम में की है, और उसके साथ साथ equally matching component by government, उसके साथ साथ ओवरऑल चार साल का टेन्योर कंप्लीट होते होते तक जितना सैलरी अमाउंट बचा हुआ था ओवरऑल गवाटे अक्षय लक्ष्मण साहब का वो भी मिलेगा, जो कि लगभग यहाँ पे तेरह लाख का था। आठ लाख रुपए यहाँ पे armed forces battle casualty fund से मिलेंगे। तो बेसिकली इतना पैसा यहाँ पे next kith of kin of Gawate Akshay Laxman को दिया जाएगा। अब जो पुराने आप कह लो you know veterans हैं और जो लीगल एक्सपर्ट है मनोज नरवाने, मनोज नवदीप सिंह साहब जो कि रिटायर्ड हैं, सॉरी मनोज नरवाने निकल गया, मनोज नवदीप सिंह साहब, इनका ये बोलना है कि भाई अगर एक temporary trainee civil employee army का यहाँ पे एक्सीडेंट में भी मरता है, ठीक है ना, ओवरऑल, या फिर सुसाइड से मरता है, लाइन ऑफ ड्यूटी पे नहीं मरता, तो भी उसकी फैमिली को पेंशन इंटाइटल्ड है। और यहाँ पे एक अग्निवीर बैटल कैजुअलिटी में सियाचिन में मर रहा है, उसको यहाँ पे आप पेंशन नहीं दे रहे हो, तो ये एक बहुत बड़ा आप कह लो एनोमली है जिसको यहाँ पे पॉइंट आउट किया जा रहा है। इस बात को लेकर अलग-अलग लोगों के अलग-अलग व्यू पॉइंट हो सकते हैं। भाई आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपना व्यू पॉइंट बताइए। हम ओवरऑल श्रद्धांजलि देते हैं इस पर्टिकुलर वीर को जिसने हमारे देश के लिए जान दे दी। आगे चलते हैं। Wall Street, why Wall Street firms using messaging apps are coming under regulatory probe. ये बेसिकली यूएस से रिलेटेड न्यूज है दोस्तों। वॉल स्ट्रीट की जो इन्वेस्टमेंट कंपनीज हैं अक्सर कर ओवरऑल इनका इन्वेस्टिगेशन करती है यूएस की सिक्योरिटीज और एक्सचेंज कमीशन। तो यूएस की सिक्योरिटीज और एक्सचेंज कमीशन वॉल स्ट्रीट की इन्वेस्टमेंट कंपनीज को इन्वेस्टिगेट करती है। जब करती हैं तो ये एम्प्लॉयज के चैट मैसेजेस को भी देखती हैं। इनके एम्प्लॉयज पर्सनल मैसेजिंग ऐप इस्तेमाल करते हैं, व्हाट्सएप, सिग्नल, एप्पल का आई मैसेज, Telegram ग्रुप इस्तेमाल किया जाता होगा। अब प्रॉब्लम दोस्तों ये है कि अगर आप पर्सनल पर्पजेस के लिए व्हाट्सएप वगैरह इस्तेमाल कर रहे हो तो वो आपकी डेमोक्रेटिक फ्रीडम में आता है, लेकिन जब आप अपने ऑफिस के काम के कम्युनिकेशंस को अपने ऑफिस के काम के रिस्पेक्ट में बाकी एम्प्लॉयज के साथ कम्युनिकेशन करने लगो, सिग्नल पे, व्हाट्सएप पे, Telegram पे, आईफोन के मैसेजेस पे, तब चीजें प्रॉब्लमेटिक हो जाती हैं। ठीक है, ओवरऑल 10 इन्वेस्टमेंट कंपनीज में जब एसईसी ने यहाँ पे अपनी इन्वेस्टिगेशन की तो एसईसी और बाकी और सारे रेगुलेटर ने ये एक्सपेक्ट किया था कि जो यूएस बेस्ड फाइनेंस कंपनीज हैं वो अपने एम्प्लॉयज को इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन को रिकॉर्ड्स को मेंटेन करके रखेंगी। तो इन्होंने रिकॉर्ड्स मेंटेन करके रखे भी थे, लेकिन उन कम्युनिकेशंस का क्या जो ओवरऑल पर्सनल मैसेजिंग ऐप्स में किए थे यहाँ पे इन एम्प्लॉयज ने।
ओवरऑल कंपनी की हायरार्की के अलग अलग हिस्सों में जो लोग डिप्लॉयड थे उन्होंने ऑफ चैनल मेथड्स को डिप्लॉय किया। कंपनी का काम करने के लिए उन्होंने प्राइवेट मैसेजिंग ऐप्स का इस्तेमाल किया और इससे ओवरऑल कंपनी की कम्युनिकेशन की इंटीग्रिटी यहाँ पे वायलेट होती है। और ये चीज तब बहुत ज्यादा आप कह लो you know acute हो गई थी जब पैंडेमिक के समय पे दुनिया भर के जो एम्प्लॉयज थे वो वर्क फ्रॉम होम या फिर हाइब्रिड वर्क पैटर्न में काम कर रहे थे। उस समय पे मैसेजिंग ऐप्स का इस्तेमाल करना वर्क रिलेटेड रीजन से काफी कॉमन हो गया था। लेकिन उससे होता यह है दोस्तों कि भले ही ओवरऑल व्हाट्सएप वगैरह को अपने ऑफिशियल पर्पसेस के लिए इस्तेमाल करना उतना बड़ा आप कह लो इवेंट यहाँ ना नजर आए, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जब इन्वेस्टमेंट कंपनीज में फ्रॉड हो जाता है तो इस फ्रॉड को जब रेगुलेट करने के लिए और इन्वेस्टिगेट करने के लिए US securities and exchange commission के जब ब्यूरोक्रेट्स आते हैं तब वो जब पूरी तरीके से रिकॉर्ड्स को खंगालते हैं तो वो रिकॉर्ड्स उनको मिलते नहीं है जो कि पर्सनल चैट के थ्रू हुए थे। और पर्सनल चैट्स के थ्रू भी और पर्सनल कम्युनिकेशन के थ्रू भी अच्छे खासे रिकॉर्ड्स इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इसके लिए अगर आप देखो तो 30 इन्फोर्समेंट एक्शंस को यहाँ पे ऑर्डर किया गया है और डेढ़ बिलियन डॉलर की पेनाल्टी लगाई गई है यहाँ पे बहुत सारी कंपनीज के ऊपर। जो गुरबीर एस ग्रेवाल हैं जो कि डायरेक्टर हैं एसईसी के डिवीजन ऑफ इन्फोर्समेंट के, ये तो इंडियन ही लग रहे हैं, ठीक है ना, और डिवीजन ऑफ इन्फोर्समेंट में प्लेस्ड हैं। तो बेसिकली अब क्या हो सकता है इंडियन ना हो, क्योंकि देखिए जब कोई मुस्लिम नाम होता है तो वो इंडियन भी हो सकता है, पाकिस्तानी भी हो सकता है, बांग्लादेशी भी हो सकता है। जब कोई हिंदी नाम होता है तो हिंदू नाम ऑब्वियस सी बात है हिंदूज पाकिस्तान बांग्लादेश से तो जाएंगे नहीं यूएस के अंदर, ज्यादातर इंडिया से ही जाएंगे। हो सकता है एक दो आपके मॉरिशस से गए हों, तो उस हिसाब से मैंने बोला कि ये इंडियन है। तो बेसिकली यहाँ पे फर्म सेल्फ रिपोर्ट करेंगी, कॉपरेट करेंगी, रेमेडिएट करेंगी। तो basically Carlyle, Apollo, KKR, TPG, Blackstone, इन कंपनीज की यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन की गई है सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन के द्वारा यूएस के अंदर। यह पता किया गया कि इनके एम्प्लॉयज ने ऑफिस के काम के लिए हजारों मैसेजेस आपस में सर्कुलेट किए हैं। तो वर्क प्लेस कम्युनिकेशन हाइजीन यहाँ पे बचा नहीं है। बहुत सारे हो सकता है ऑफिशियल कम्युनिकेशन और आपके लोग कम्युनिकेशन मेथोडोलॉजी यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज हो गई, तो उसके चलते बड़े तादाद में millions of even billions of dollars की तादाद में यहाँ पे पेनाल्टीज मारी जा रही हैं। इनफैक्ट अगर आप देखो 11 वॉल स्ट्रीट फर्म्स के ऊपर 289 मिलियन डॉलर की पेनाल्टी मारी गई है। क्यों? क्योंकि सिक्योरिटी और एक्सचेंज कमीशन ने जो डायरेक्टिव दिया है कि फाइनेंशियल कंपनीज अपने कम्युनिकेशन को इंटरनल बेसिस पे करेंगी, प्राइवेट जो आप कह लो कम्युनिकेशन प्लेटफॉर्म से, मैसेजिंग प्लेटफॉर्म से उसका एम्प्लॉय इस्तेमाल नहीं करेंगे, इस डायरेक्टिव को फॉलो नहीं किया गया। अब अगर आप देखोगे तो ओवरऑल बहुत सारी कंपनियों ने व्हाट्सएप का इस्तेमाल ही ऑफिस प्रीमाइसेस में बंद कर दिया है। उनका ये बोलना है कि इन्वेस्टमेंट फर्म्स के अंदर आप किसी भी प्राइवेट लेवल के मैकेनिज्म को इस्तेमाल नहीं करोगे एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट करने के लिए। इनफैक्ट पहले क्या होता है कि जूम कॉल्स वगैरह होती थी, गूगल मीट हुआ करती थी, Zoom calls Google Meet record वगैरह नहीं होती थी। अब तो एसईसी ऑफिशियल पर्पसेस के लिए जो जूम कॉल्स और गूगल मीट्स हुई है उनकी रिकॉर्डिंग भी मानता है।
तो अभी रिसेंटली उनतीस सितंबर को एसईसी ने चार्ज किया दस फर्म्स को, जिसमें ब्रोकर डीलर्स, इन्वेस्टमेंट एडवाइजर्स थे, कि भाई वाइड स्प्रेड और लॉन्ग स्टैंडिंग फेलियर्स हैं, ये मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं और प्रिजर्व नहीं कर पा रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन को। इनसे 79 मिलियन डॉलर की पेनल्टी यहाँ पे मान ली गई, ठीक है ना। और बड़े बड़े लोगों को यहाँ पे चार्ज किया जा रहा है। वेल्स फार्गो सिक्योरिटीज एलएलसी अपने आप में बहुत बड़ी कंपनी है Wells Fargo, HSBC security, Goldman Sachs, Barclays Capital, Robert Weed, W Wade and Co, Weinberg partner वगैरह वगैरह। ठीक है भाई। भाई देखिए रिकॉर्ड कीपिंग रिक्वायरमेंट अपने आप में यूएस लॉ के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है। Investment adviser act of 1940, securities exchange act of 1934, इसने रिकॉर्ड कीपिंग प्रोविजंस को बहुत आपके लिए वैलिडेटेड रखा है। वर्क रिलेटेड मैसेजेस को व्हाट्सएप और सिग्नल जैसे ऐप से नहीं भेजना, जो कि एंड टू एंड इनक्रिप्टेड होती है। बाद में अगर कोई स्कैम होता है और एसईसी की जब रेगुलेटर्स आएँगे तो उनके पास पूरे रिकॉर्ड्स का एक्सेस नहीं था, तो रॉन्ग डूइंग यहाँ पे छप सकती है। तो इस रिस्पेक्ट में ऑफिशियल पर्पसेस के लिए आप पर्सनल मैसेजेस और मेल्स का इस्तेमाल करेंगे नहीं, इसको यहाँ पे एक नॉर्म बनाने की कोशिश कर रही है एसईसी वॉल स्ट्रीट की इन्वेस्टमेंट फर्म्स के लिए, वॉल स्ट्रीट की इन्वेस्टमेंट फर्म्स के लिए। फिर भैया मनीला और बीजिंग एक दूसरे के ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं। जो आपका इलाका है <clears throat> सेकेंड थॉमस शोल का, सेकेंड थॉमस शोल का इलाका लगभग ओवरऑल यहां पड़ेगा। पालावान आइलैंड है मनीला का, इसके पास है। अब साउथ चाइना सी में अगर आप चाइना से देखो और चाइना के हैनान आइलैंड से देखो तो बहुत ज्यादा दूर है ये सेकेंड थॉमस शोल, और फिलीपींस के पालावान से तो बहुत ही पास नजर आ रहा है। लेकिन चाइना बोलता है कि भैया ये जो सेकेंड थॉमस शोल है ये हमारा, ये फिलीपींस का है नहीं, ये जो आपकी नाइन डैश लाइन खींच रखी है इसके अंदर जो कुछ भी आ रहा है सब हमारा है, फिलीपींस वाले तुम दूर रहो। फिलीपींस का स्टांस भी यहाँ पे काफी अग्रेसिव हो रखा है। फिलीपींस बोल रहा है हम तो दूर रहेंगे नहीं, तुम्हें जो करना हो कर लो। और उसके चलते एक चाइनीज बोट बोट और फिलीपींस बोट यहाँ पे भिड़ गए। आप देखो चाइनीज बोट ऊपर से यहाँ पे फिलीपींस बोट के ऊपर टक्कर मारती नजर आ रही है। और बीजिंग और मनीला एक दूसरे के ऊपर संडे को इल्जाम लगा रहे थे कि भाई ये जो री री सप्लाई मिशन जा रहा था इस पर्टिकुलर सेकंड थॉमस शोल के एक आइलैंड पे जहां पे फिलिपिनो फोर्सेस खड़ी हैं, उनके लिए एक रीसप्लाई मिशन जा रहा था, लेकिन साउथ चाइना सी में चाइनीज बोट इस रीसप्लाई मिशन को रोक रही है। ठीक है ना, स्प्रैटली आइलैंड के पास ये चीज हुई है। तो बेसिकली एक हॉटली कंटेस्टेड जोन है यहाँ पे। डेंजरिंग ब्लॉकिंग मैन्यूवर्स किए गए यहाँ पे चाइनीज कोस्ट गार्ड वेसल 5203 के द्वारा, लेकिन आर्म्ड फोर्सेस ऑफ फिलीपींस भी यहाँ पे पीछे नहीं हटी और ये सब हुआ सेकंड थॉमस शोल से 25 किलोमीटर दूरी पर। चाइना का बोलना है कि स्लाइट कॉलिजन इसलिए हुआ क्योंकि बार बार हम वार्निंग दे रहे थे फिलीपींस बोट को कि वापस चले जाओ, वापस चले जाओ, लेकिन ये वापस जा नहीं रहे थे। फिलीपींस ने बोला कि चाइनीज मैरीटाइम मिलिशिया वेसल्स यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। तो ओवरऑल ये लड़ाई यहाँ पे साफ साफ होती नजर आ रही है। तो नेशनल टास्क फोर्स है वेस्ट फिलीपींस सी की, ये कंडेम्ड करता है कि जो डेंजरस, इररिस्पॉन्सिबल और इलीगल एक्शन है चाइनीज कोस्ट गार्ड के, ये बिल्कुल गलत है।
Second Thomas Shoal Philippines island Palawan से केवल 200 किलोमीटर दूर है और चाइना के हैनान आइलैंड से 1000 किलोमीटर दूर है। ये लोकेशन अभी मैप पे भी मैंने आपको दिखाई है। उसके बावजूद भी ओवरऑल यहाँ पे चाइना कौन से बेसिस पे इस आइलैंड को क्लेम कर रहा है, कहाँ पैलावान से यहाँ पे सेकंड थॉमस शोल और कहाँ हाईलैंड से हैनान से इतना दूर। तो बेसिकली फिलीपींस तो अपना क्लेम छोड़ने को तैयार नहीं इस सेकंड थॉमस शोल के ऊपर, और चाइना भी लगातार इसके लिए लड़े जा रहा है। ठीक है भाई, अब यूरोपियन यूनियन की रिपोर्ट ये बोलती है कि ग्लोबली टैक्स इवेजन को रोकने के लिए जो ग्लोबल वेल्थ है ना बिलियनियर्स की, इसके ऊपर भाई दो परसेंट का आप टैक्स लगाओ। टैक्स इवेजन दोस्तों दुनिया भर में हो रहा है। क्या होता है कि जो बिलियनियर्स होते हैं वो हाई टैक्स जोन से अपने प्रॉफिट्स को ऑफशोर अकाउंट्स में मूव करते हैं। तो यूएस में रहने वाला बिलियनियर अपनी कंट्री, अपनी कंपनी को पैनामा में रजिस्टर करवाएगा, किसी टैक्स हेवन में रजिस्टर करवाएगा जहां पे उसको ज्यादा टैक्स ना देना पड़े, तो इफेक्टिवली उसको अपनी वेल्थ पे जीरो से जीरो पॉइंट फाइव परसेंट ही टैक्स देना पड़ रहा है। ऐसा बोलना है यूरोपियन यूनियन टैक्स ऑब्जर्वेटरी का ग्लोबल टैक्स इवेजन रिपोर्ट 2024 में। इनका यह बोलना है कि जो लोग अपनी टोटल वेल्थ का जीरो से टू पॉइंट फाइव परसेंट ही, जीरो से जीरो पॉइंट फाइव परसेंट ही टैक्स दे रहे, कम से कम उनके ऊपर उनकी वेल्थ का दो परसेंट टैक्स तो लगाओ। अगर आप ऐसा लगा देते हो, अकेले तीन हजार इंडिविजुअल्स एक साल में दो सौ पचास बिलियन डॉलर दे देंगे, जो कि अपने आप में बहुत बड़ा फिगर हो जाएगा और ये बाकी छोटे मोटे कॉर्पोरेट्स पे भी उतना इंपैक्ट नहीं डालेगा। तो बेसिकली रिपोर्ट जस्टिफाई करती है एक ऐसे प्रपोजल को जहां पे टैक्स पेयर को म्यूनिसिपल दो परसेंट चार्ज किया जा रहा है, और ये बहुत जस्टिफाइड भी है क्योंकि ऑन एन एवरेज एक साल में इनकी वेल्थ सात परसेंट की स्पीड से बढ़ रही है अगर आप इन्फ्लेशन के इफेक्ट्स को हटा भी देते हो। तो टैक्स इवेजन को कर्व करना और जो सुपर रिच हैं जो कि ऑफशोर टैक्स इवेजन मैकेनिज्म के थ्रू अपने टैक्सेस को बचा रहे हैं, ओवरऑल इनसे टैक्स लेना। अब पिछले अगर दस सालों में देखा जाए तो ऑफशोर टैक्स हेवेंस में जो टैक्स इवेजन का रेट है वो तीन गुना यहां पे कम हुआ है, लेकिन अभी भी एग्जिस्ट करता है। अगर आप देखो तो दस परसेंट वर्ल्ड की जो जीडीपी थी ना फाइनेंशियल वेल्थ, वो टैक्स हेवेंस में हुआ करती थी। अभी भी टैक्स हेवेंस में है, लेकिन इसमें से केवल पच्चीस परसेंट टैक्स को इवेड कर पा रहे हैं, मतलब उनसे कुछ हद तक टैक्स ले पा रही है इंटरनेशनल कंपनीज। इसके लिए दो हज़ार बारह में एक सौ चालीस कंट्रीज ने मिलकर एक ग्लोबल मिनिमम टैक्स पंद्रह परसेंट का डिक्लेयर किया था एमएनसी के ऊपर, ठीक है ना। और इन ओवरऑल पंद्रह परसेंट टैक्सेस के थ्रू इंटरनेशनली जो MNC firms offshore tax haven में जाके अपना पैसा बचा रही थी, उनसे पैसा लेने की कोशिश की गई। लेकिन इस पर्टिकुलर मैकेनिज्म के अंदर भी सारी एमएनसीज सारे टैक्स फर्म से पूरा पैसा, पूरा टैक्स ये वसूल नहीं कर पाए, क्योंकि आज की डेट में भी कुछ ऐसे ज्यूरिसडिक्शन एग्जिस्ट करते हैं जहां पे टैक्स की ग्रीन वॉशिंग कर दी जाती है। ग्रीन वॉशिंग मतलब जो भी ग्लोबल मिनिमम टैक्स देना है उसको ग्रीन क्रेडिट टैक्स के साथ मिला के एक तरीके से टैक्स का रिफंड ले लिया जाता है। तो बेसिकली ओवरऑल जो मिनिमम पंद्रह परसेंट का ग्लोबली टैक्स लगाया था एक सौ चालीस कंट्री ने दो हज़ार बारह में, उसको भी प्रॉपर तरीके से ये इंप्लीमेंट नहीं करवा पा रहे हैं।
ठीक है ना। जो टैक्स फ्री रिजीम है, जो टैक्स इवेजन वाले जो आप हेवन्स है, वो भी क्वांटिटी में बढ़ रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि कुछ इंडिविजुअल्स ही billions of trillions of dollar उनकी जमीन में लेके आ जाएंगे। इन पर्टिकुलर टैक्स हेवन को टारगेट करना चाहिए, ये ईयू की रिपोर्ट बोलती है। दो परसेंट ग्लोबल वेल्थ टैक्स लगाना चाहिए हमें बिलियनियर्स के ऊपर। ये उनकी इनकम के ऊपर टैक्स नहीं, इनके इनकम के ऊपर तो मिनिमम टैक्स पंद्रह परसेंट का लगाया गया, ये उनकी वेल्थ के ऊपर टैक्स है। और वेल्थ के ऊपर टैक्स आप लगा भी सकते हो, जस्टिफाइड भी हो, क्योंकि on an average net of inflation उनकी दौलत सालाना सात परसेंट की स्पीड से बढ़ रही है, तो दो परसेंट ग्लोबल टैक्स लगाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। So thank you for watching friends, I hope आपको लेक्चर में मजा आया हो। अपने व्यू पॉइंट कमेंट बॉक्स में देके जरूर जाइएगा। Have a great day friends, good bye, ध्यान रखिए।